नमस्कार दोस्तों, तो जैसा कि आप देख रहे होंगे कि इंडियन गवर्नमेंट ने एक स्कीम लॉन्च की है जिसका नाम है बोइंग सुकन्या प्रोग्राम, ठीक है। तो देखते हैं ये स्कीम ओवरऑल कहता क्या है, ठीक है। तो देखिए, हमारे प्रधानमंत्री साहब जो हैं उन्होंने एक स्कीम लॉन्च किया है जिसको कहते हैं बोइंग सुकन्या प्रोग्राम, ठीक है। जिससे क्या होगा कि महिलाओं को, जितनी लड़कियां हैं या बच्चियां हैं, उनको क्या मिलेगा, एविएशन सेक्टर में, एविएशन सेक्टर में क्या मिलेगा, एंट्री के लिए सपोर्ट मिलेगी, सहायता मिलेगी। यानी एविएशन सेक्टर की बात कर लीजिए, यानी आपका फ्लाइंग सेक्टर में, ठीक है, जिसमें एरोप्लेन, जहाज, मतलब ऑफकोर्स फ्लाइट वाले सेक्टर में, ठीक है। तो प्रोग्राम की बात कर ली जाए तो स्कीम जो है आपका वो प्रोवाइड करेगा अपॉर्चुनिटी गर्ल्स और वुमेन्स को, जो कि क्रिटिकल स्किल आपको उनको डेवलप कराया जाएगा साइंस के सेक्टर में, टेक्नोलॉजी के सेक्टर में, इंजीनियरिंग के सेक्टर में, मैथमेटिक्स के सेक्टर में, ठीक है, जिसको ओवरऑल क्या कहा जाएगा, स्टीम कहा जाएगा, ठीक है। और जो क्या करेंगे ये लोग, ये लोग ट्रेन होंगे मतलब जॉब के लिए, एविएशन सेक्टर में जॉब के लिए, ठीक है। और आगे बात कर ली जाती है वायुयान डिपार्टमेंट विभाग में जॉब के लिए बात करेंगे। अब आगे जो यंग गर्ल्स हैं वो उसके प्रोग्राम के लिए स्टीम लॉन्च किया गया, स्टीम लैब वन, जिसमें क्या होगा कि डेढ़ सौ प्लान लोकेशन हम वो लोग सर्च करेंगे। उसके बाद उनको क्या किया जाएगा, स्टीम कैरियर के थ्रू उनको प्रोवाइड की जाएगी स्कॉलरशिप, जो ट्रेनिंग जो पायलट बनना चाहती है महिलाएं उनको स्कॉलरशिप प्रोवाइड करती जाएगी स्टीम के तहत, ठीक है। और इसमें से देखिए फिफ्टीन परसेंट जो है इंडियन पायलट उसमें वुमेन्स हैं, ठीक है, which is three time more than global average, ठीक है। जो हमारा वर्ल्ड वर्ल्ड एवरेज है उससे तीन टाइम्स हायर है हमारे यहाँ, ठीक है, इंडिया में जो पायलटों की संख्या है फिफ्टी परसेंट है। बाकी वर्ल्ड की एवरेज की बात कर ली जाए तो वो बहुत कम है इनसे, ठीक है। अब आगे ये स्कीम कहता क्या है, तो आगे ये स्कीम देखिए कहता क्या है, तो ये कह रहा है स्टेटस देख लीजिए कि अभी जो स्टेम एजुकेशन है, मतलब ये एविएशन सेक्टर में या मैथमेटिक्स सेक्टर में इतने इसमें महिलाओं की अभी कितनी परसेंटेज है, कितना भागीदारी है। तो ऑल इंडिया सर्वे हुआ था हायर एजुकेशन में, जिसमें ये पाया गया था कि महिलाओं का जो एनरोलमेंट है स्टीम में, साइंस में, टेक्नोलॉजी में, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स में, जो है आपका कितना है, फोर्टी टू परसेंट है दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार बाईस में, ठीक है। जबकि वर्क फोर्स है, इतने लोग क्या क्या करते हैं कि आपको साइंस, टेक्नोलॉजी और इंजीनियरिंग और मैथ की पढ़ाई करते हैं, बट उसमें से केवल फोर्टीन परसेंट ही हैं जो आपको क्या कह सकते हो कि वो जॉब में जाती हैं उस सेक्टर में, बाकी उस जॉब में पार्टिसिपेट नहीं कर पाती हैं, उसको उस एजुकेशन को कह लीजिए कि आप इस्तेमाल नहीं कर पाती हैं, यूज़ नहीं कर पाती हैं, ठीक है। तो इसकी बात कर रहा है, ठीक है। अब इसकी इंपॉर्टेंस क्या है?
अब देखो तो बात कर ली जाती है इसके इंपॉर्टेंस की कि वुमेन्स का स्टीम सेक्टर में इंपॉर्टेंस क्या है। तो वुमेन्स का स्टीम सेक्टर में देखिए पहला इंपॉर्टेंस क्या था, इंक्रीज द डाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी बढ़ेगा ऑफकोर्स वुमेन्स आएंगी, क्योंकि हम देखते हैं कि अभी भी बहुत ज़्यादा मेन लोग का डोमिनेशन है, ठीक है। उससे क्या होगा, मोर प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी जब महिलाएं आएंगी, इनोवेशन बढ़ेंगे अलग अलग सेक्टर में, economic growth of the nation of course बढ़ेगा जब ये सब होगा तो, ठीक है। आगे इस सेक्टर की स्कीम की बात करते हैं तो ये कहता है कि रीज़न क्या क्या रीज़न है कि अभी तक महिलाएं जो हैं स्टीम सेक्टर में बहुत कम है, ठीक है। तो स्किल इनएक्विटी, ठीक है, लैक ऑफ रोल मॉडल, ठीक है, उनके रोल मॉडल नहीं, सेफ्टी ड्यूरिंग कम्युनिटी वर्क, हम अभी भी देखते हैं कि महिलाओं को कई न्यूज़ देखते हैं कि हरास किया जाता है ऑन वर्क प्लेस पे, ठीक है। Pressure to conform social norms, और कई समाज को देख करके मतलब उस सेक्टर में कई लोग कहते हैं कि नहीं महिलाओं के लिए ये नहीं बना, आज भी सोसाइटी कहती है, ठीक है। उसके बाद डोमेस्टिक लाइफ को देखते हुए stress related marriage, marriage child birth में तो कई लोग होते हैं जो घरेलू और आफ्टर मैरिज ये मैनेज नहीं कर पाती हैं अपने लाइफ को, तो वो कई लोग छोड़ देते हैं इस जॉब को। तो बेसिकली ये सारे रीजंस हैं जो आप क्या है कि रीज़न तो under represent of the women in STEM, यानी महिलाओं को अभी भी कमी क्यों है स्टीम सेक्टर में, ठीक है। अभी आगे बात क्या करता है तो देखिए अब कहता है कि सरकार ने इसके लिए क्या क्या इनिशिएटिव ली है। तो सरकार ने क्या क्या इनिशिएटिव ली है, तो सरकार देखिए इसके पहले सरकार ने एक किरण स्कीम बनाई थी, knowledge involvement research advantage through nurturing, ठीक है, ये किरण स्कीम सरकार के द्वारा बनाई गई थी। प्रगति स्कॉलरशिप दी गई थी एंड टेक सक्षम के लिए, उन महिलाओं के लिए जो स्टीम यानी साइंस लेती हैं या टेक्नोलॉजी लेती हैं या मैथ से पढ़ाई करती हैं या इंजीनियरिंग के फील्ड में जाती हैं, उनको स्कॉलरशिप प्रोवाइड कर दिया जाता था, ठीक। और एक और विज्ञान ज्योति स्कीम सरकार ने लाई थी, ठीक है। तो बेसिकली इन तीनों स्कीम को सरकार ने पहले भी प्रमोट किया है तो महिलाओं को इस स्कीम के थ्रू। तो ये रहा ओवरऑल आज स्कीम का, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पढ़ते लिखते रहिए, धन्यवाद।